Hello friends, Diwakar academy में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग थीम पे वर्क करेंगे। कमांड लाइन की मदद से हम अपने थीम की लिस्टिंग कराएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे मैं जैसे टाइप करूँगा डब्ल्यू पी हेल्प थीम, तो आप देखें कि यहाँ पे आपको थीम से रिलेटेड आपके सब सब कमांड आपको मिलेंगे। आप यहाँ पे देख सकते हो, डिसेबल कर सकते हो, इनेबल कर सकते हो, ऑटो अपडेट कर सकते हैं वो। उसके बाद लिस्ट, तो इस वीडियो में हम लोग लिस्ट देखेंगे और यहाँ पे इसका डिस्क्रिप्शन आप पढ़ सकते हो। और यहाँ पे सिनॉप्सिस में आप देख सकते हो कि डब्ल्यू पी थीम और कमांड का नाम डालना है। तो पहले मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ डब्ल्यू पी हेल्प थीम, और यहाँ पे मैं लिस्ट टाइप करूँगा तो आपको यहाँ पे डब्ल्यू पी theme list का डिस्क्रिप्शन आप देख सकते हो यहाँ पे। और इसकी यूज करने के लिए आप सिनॉप्सिस देख सकते हो। यहाँ डब्ल्यू पी थीम और लिस्ट आप इसका एग्जांपल भी देख सकते हो। यहाँ पे आपको अगर फॉर्मेट डिफ़ॉल्ट टेबल होता है, आप दूसरे कोई फॉर्मेट में चाहिए जैसे सी एस वी, जेसन या वाई ए एम एल, तो आप इस फॉर्मेट में भी कर सकते हो। अगर आपको स्टेटस में आपको एक्टिव, पेरेंट, इनएक्टिव ये सारी चीज़ें आपको मिलेंगी। इसके अकॉर्डिंग भी आप अपने लिस्ट थीम को लिस्ट, लिस्ट को फिल्टर कर सकते हो। यहाँ पे आपको फील्ड्स में नेम, स्टेटस और अपडेट और वर्जन आपको दिखाए जाएंगे। एग्जाम्पल भी आप देख सकते हो यहाँ पे लिखा हुआ है। तो चलिए हम लोग इसका यूज़ करते हैं। तो मैं टाइप करता हूँ डब्ल्यू पी theme list, तो यहाँ पे आपको theme list अपने आपके सिस्टम में जो जो थीम इंस्टॉल और जो थीम इंस्टॉल और एक्टिवेट है आपको दिख जाएगा। उसके वर्जन भी दिख जाए। जैसे यहाँ पे देख सकते हो ट्वेंटी ट्वेंटी इनएक्टिव है, अपडेट अभी कोई नहीं है, वर्जन इसका टू पॉइंट ज़ीरो है। इसी तरह ट्वेंटी ट्वेंटी वन थीम है, इसका वन पॉइंट सिक्स है। अब हमें मान लो कि सिर्फ इनएक्टिव थीम दिखना है तो आपको टाइप करना है डब्ल्यू पी theme list और यहाँ पे स्टेटस लिखना है आपको इनएक्टिव, तो अभी इनएक्टिव थीम ही आपको दिखाया जाएगा। देख सकते हैं ये दोनों थीम इनएक्टिव है। इसी तरह आपको एक्टिव थीम दिखाना है, यानी कि जो थीम एक्टिवेट है उसको आप यहाँ पे टाइप करो एक्टिव, तो आपको जो थीम एक्टिवेट है वही आपको दिखाया जाएगा।
देख सकते हैं फ्रेंड। अगर मैं इसे अपने एडमिन के अंदर अपीयरेंस पे क्लिक करूँ तो आप देख सकते हैं कि ये हमारे सिस्टम में वो सब हमारे जो वेबसाइट है इसमें टोटल थ्री थीम है, जिसमें 2022 एक्टिवेट है और 2020 और 2021 डीएक्टिवेट है, या इसे इनएक्टिव कर कह सकते हो। अगर आपको इसका फॉर्मेट टेबुलर फॉर्मेट के अलावा कोई और फॉर्मेट चाहिए तो वो भी आप कर सकते हो। तो आपको लिखना है सिंपल, यहाँ पे एक्टिव के बाद आपको फॉर्मेट अगर सी एस वी चाहिए तो सी एस वी फॉर्मेट कर सकते हो। यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे सी एस वी फॉर्मेट आ चुका है। अगर आप चाहो तो इसमें सारी लिस्ट हम दिखाते हैं, उसके बाद फॉर्मेट इसका अगर हम जेसन फॉर्मेट में चाहते हैं तो आप यहाँ पे जेसन टाइप कर देना, जेसन। तो ये हमारे जो भी थीम की लिस्ट है, अब ये जेसन फॉर्मेट में आपको दिखाएगा। इसी तरह से आप और भी फॉर्मेट फाइल जो आप यहाँ पे वाई ए एम एल लिख दोगे तो ये इस फॉर्मेट में आपको दिखाएगा फ्रेंड्स, देख सकते हो। तो अगर इस तरह से आप फॉर्मेट करके डिफ़ॉल्ट इसका टेबल होता है, अगर मैं यहाँ पे टेबल लिख दूँ तो ये टेबल फॉर्मेट में दिखाएगा फ्रेंड्स। ये आप इसे नहीं लिखोगे तो ये डिफ़ॉल्ट होता है। जैसे मैं एक बार देख सकते हो, इसी को मैं अगर फॉर्मेट टेबल हटा दूँ तभी भी ये डिफ़ॉल्ट फॉर्मेट होगा, तभी भी ये आपको ये टेबुलर फॉर्मेट में दिखाएगा। तो इस तरह से आप लिस्ट कमांड का यूज़ कर सकते हो, theme list का यूज़ करके आप अपने वेबसाइट में जो भी थीम है आप उसे देख सकते हो, साथ साथ उसके स्टेटस के अकॉर्डिंग भी देख सकते हो। अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल नोटिफिकेशन दबा देना। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।